आज जिस शख्सियत से हम आपको रूबरू करवाने जा रहे हैं वे हैं श्री गंगानगर से भाजपा के जिलाध्यक्ष आत्माराम जी तरड़। आइए बात करते हैं आत्माराम जी से। आत्माराम जी, सर्वप्रथम तो आपको जिलाध्यक्ष बनने पर बहुत बहुत बधाई हो।
धन्यवाद। और मेरी तरफ से फाइटर के सभी पाठकों को नव वर्ष की शुभकामनाएं, सभी को नए साल की बहुत बहुत शुभकामनाएं।
आत्माराम जी, जिलाध्यक्ष की दौड़ में बहुत से लोग शामिल थे, तो ऐसी क्या विशेषता थी कि आपको इसमें चुना गया?
देखिए, मैं तो नए तो दौड़ में कहीं गया था। पिछले तीस सालों से मैं इस विचारधारा के लिए काम कर रहा था। पार्टी ने मुझे उचित माना। मैं तो जयपुर दूसरे दिन मीटिंग थी हमारी किसान मोर्चे की, रास्ते में समाचार मिला, पार्टी ने जो आदेश दिया वो स्वीकार है। मैं किसी के पास नहीं गया, मेरे को जिला अध्यक्ष बनाओ।
तो क्या विशेषता मानते हैं आप खुद में?
मैं हालांकि एक सामान्य आदमी हूँ, मेरे से बहुत अच्छे लोग भी इस पार्टी के अंदर है, वो भी जिला अध्यक्ष बनने के काबिल थे। लेकिन मैं सोचता हूँ गांव से पार्टी की मूल विचारधारा से जुड़ा हुआ हूँ, बरसों से मैं काम कर रहा हूँ, मंडल अध्यक्ष से लेके मैं उपाध्यक्ष, महामंत्री, किसान मोर्चे में ज़मीनी लोगों से जुड़ा हुआ हूँ, ज़मीनी आदमी हूँ। शायद इन्हीं सब बातों को देखते हुए पार्टी ने मेरे बैकग्राउंड को देखते हुए मेरे को जिला अध्यक्ष बनाया।
आपको क्या लगता है कि पार्टी जो निर्णय लेती है वो सोच समझ कर लेती है या हवा में बातें करती है?
नहीं, ये बात नहीं है। पार्टी जो भी फैसले लेती है बड़े सोच समझ कर लेती है। जो चुनावी फैसले होते हैं उनमें भी सारी बातें देखी जाती है। संगठन में इन बातों को अहमियत दी जाती है। लगभग ज़्यादातर मामलों में सारी हकीकत देख के फिर फैसले होते हैं।
पार्टी, आपने कहा कि पार्टी बहुत सोच समझ के फैसले करती है, तो टिकट वितरण के दौरान भी क्या पार्टी हर चीज़ को देखती है, हर पहलू को देखती है? टिकट वितरण करते समय पार्टी किन किन बातों का विशेष ध्यान रखती है कि जो पार्टी प्रत्याशी हो वो कैसा हो?
देखिए, राजनीतिक पार्टियां चुनावी लाभ प्राप्त करने के लिए अपने मूल सिद्धांत होते हैं, उनको अहमियत देते हुए चुनावी जीत प्राप्त करना भी बहुत ज़रूरी होता है। तो चाहे विधानसभा के चुनाव हो या लोकल स्थानीय चुनाव हो, ज़्यादातर उसके अंदर उस क्षेत्र की परिस्थितियों के हिसाब से कौन आदमी जन नेता है, उसके साथ क्या जनता का रुख है और उसका समाज के अंदर कितना प्रभाव है या उस समाज की कितनी वहाँ अहमियत है जहाँ से जिसको टिकट दे रहे हैं, ये बातें प्रमुख रूप से देखी जाती है।
मतलब आप मानते हो कि राजनीतिक पार्टियां जब टिकट वितरण करती है तो ये देखती है कि समाज में जिसको टिकट दी जा रही है उसके समाज में कितनी प्रतिष्ठा है। तो क्या आपको लगता है कि समाज में आपकी प्रतिष्ठा नहीं है?
नहीं, मेरी प्रतिष्ठा क्यों नहीं, मैं तो टिकट नहीं, मेरी पार्टी को जिलाध्यक्ष बनाया गया है।
नहीं, आपने टिकट भी तो मांगी थी पार्टी की सादुलशहर से विधानसभा से।
प्रतिष्ठा थी, लेकिन उसमें पार्टी एक राजस्थान में 200 आदमी को टिकट दी जाती है, लेकिन उससे बहुत ज़्यादा योग्य लोग भी हैं, तो पार्टी सारे समीकरण देखती है, सामाजिक संतुलन भी बनाना पड़ता है, तो चलता रहता है, हर चीज़ हर आदमी को संभव नहीं है।
नहीं, आप में क्या कमियां थी?
नहीं, कमियां नहीं, मेरे मैं बहुत अच्छा ही मानता हूँ, लेकिन मेरे से योग्य बहुत लोग थे, तो पार्टियों ने सभी जाति के समीकरण है, दूसरे सामाजिक समीकरण है, एरिया की परिस्थितियाँ हैं, उन सभी चीज़ों को देख के कई बातें होती है। तो उसमें ये नहीं जिसको टिकट नहीं दी योग्य नहीं है, टिकट दे दी वो ज़्यादा योग्य है, ऐसी मैं कोई बात नहीं मानता।
नहीं, आप जजमेंट क्या करते हैं? क्या कमियां रही? आपने टिकट मांगी थी, अन्य नेताओं ने भी टिकट मांगी थी, तो आप में ऐसी क्या कमियां थी या जिसको टिकट की उस टिकट दी गई उसमें ऐसी क्या योग्यता थी?
ये शायद मेरे में ये था, पार्टी मेरे को चाहती थी भी अब संगठन में और ज़्यादा काम करो, इसलिए हो सकता है पार्टी ने उस मुद्दे को देखते हुए मेरे को संगठन में काम दे दिया।
क्या आप तो आपको लगता नहीं कि संगठन में आपने कुछ ज़्यादा ही काम कर लिया जिसके चलते आपके पार्टी का उम्मीदवार भारी वोटों से हार गया सादुलशहर में?
नहीं, वो तो राजस्थान के अंदर भी अब की बार एक बड़ा कारण रहा भी हम चुनाव सरकार नहीं बना पाए, सफलता ठीक मिली, लेकिन बहुत से कारण होते हैं। कुछ कांग्रेस की कर्ज माफ़ी की ये घोषणाएं थी, कुछ से लोग उससे भी भ्रमित हुए, ये कुछ ऐसे कारण रहे थे।
नहीं, गंगानगर जिले की बात करें तो गंगानगर जिले में क्या कारण रहे?
गंगानगर जिले में तो हम कामयाब रहे, भी कांग्रेस तो सिर्फ दो ही सीटें जीत पाई, जबकि हम तीन सीटें जीते हैं।
आप सादुलशहर के हैं हाँ। और सादुलशहर में ही भाजपा शिकस्त हो गई।
नहीं, सादुलशहर में हालांकि पिछला चुनाव हम जीते थे, अब की बार कुछ ऐसी परिस्थितियाँ बनी चुनाव नहीं जीत पाए, लेकिन उसके कारण यही है कि कुछ थोड़ी बहुत जो सरकार होती है उसका विरोध हो जाता है, कोई स्थानीय कारण हो जाते हैं, और वैसी कोई बात नहीं, वोट हमने बहुत अच्छे लिए।
स्थानीय कारणों में एक ये भी नहीं था कि आत्माराम तरड़ ने खिलाफत की थी पार्टी प्रत्याशी की। आत्माराम जी, ये खुला मंच है, मैं चाहूँगा कि आप सच्चाई बताएं दर्शकों को।
आपकी बात जो कह रहे हो, मैं पिछले जब से 2000 में राजनीति सक्रिय राजनीति में सक्रिय हुआ, और मैं मेरे मुंह से नहीं कहना चाहते, आप मेरे एरिया में, मेरे गांव से लेके सारी विधानसभा में अगर एक भी आदमी ये कह दे कि आत्माराम ने किसी भी चुनाव में पार्टी के खिलाफ किया तो मैं अपने घर चला जाऊंगा, राजनीति छोड़ दूंगा। मेरा सिद्धांत रहा है, मैं एक विचार से जुड़ा हुआ हूँ। आपस में राजनीति महत्वाकांक्षाएं सभी की होती है, वैचारिक हमारा जो धरातल एक है, मन भेद हमारा बिल्कुल नहीं है, मतभेद विचारों में हो सकता है किसी से, लेकिन ये आप मैं मेरे पर इल्ज़ाम नहीं लगा सकते कि मैं हमेशा पार्टी के लिए, जहाँ पार्टी ने मेरे को काम दिया, अभी पार्टी ने जो मेरे को विधानसभा चुनाव में मैं लगा हुआ था, पार्टी ने जो मेरे को काम दे दिया मैं कर रहा था, तो ऐसा मेरे पर कोई है मैं सोच भी नहीं सकता। उसकी बजाय मैं राजनीति करने के बजाय घर बैठ जाऊँगा, लेकिन मैं भारतीय जनता पार्टी को इस विचार को नहीं छोड़ सकता।
आत्माराम जी, सादुलशहर में गुरवीर बराड़ के समर्थन में आपने कहाँ कहाँ सभाएं की? आपने कहा कि मैं पार्टी में नहीं खिलाफत नहीं की, लेकिन यह भी सच है, कटु सत्य है कि आपने पक्ष भी नहीं किया।
देखिए, मैं उसके लिए पार्टी ने मेरी ड्यूटी पहले ही सूरतगढ़ विधानसभा में लगा दी थी। मैं सूरतगढ़ विधानसभा में वहाँ लगा हुआ था, दिन रात वहाँ काम भी कर रहा था। जो पार्टी आदेश दी, अगर पार्टी कहती यहाँ लगना है तो गुरवीर मेरा कोई दूसरा नहीं है, वो मेरा कनिष्ठ है, भतीजे के रूप में मानता हूँ। मेरा कोई उसे मिलते हैं, अभी वही हमारा आना जाना है, कोई हमारा वैसे विरोध नहीं है। अगर यहाँ पार्टी कह देती तो मैं यहाँ भी लग जाता।
जी, लेकिन ये सच है कि आपने एक भी सभा नहीं की, एक भी ऐसी सभा नहीं थी जिसमें आपने गुरवीर बराड़ का, गुरवीर बराड़ को समर्थन किया हो या उनके पक्ष में वोट मांगे हो।
नहीं, मेरी मैं आपको बता दिया ना, पार्टी ने जिस दिन से चुनाव घोषणा हुई, मेरी ड्यूटी सूरतगढ़ अलग अलग विधानसभा प्रभारी बनाए थे। अमित शाह के यहाँ रैली हुई थी, उसके अंदर वहाँ से आदमी लाने और लाने, तो पार्टी ने मेरा उपयोग वहाँ अच्छा माना होगा। तो जिस हिसाब से पार्टी ने मेरे को आदेश दिया, मैं उस आदेश की पालना की।
लेकिन ऐसा क्या रहा कि विधानसभा चुनाव में जहां पार्टी प्रत्याशी की करारी हार हुई, वहीं पाँच माह बाद जब लोकसभा चुनाव हुए तो आपके ही क्षेत्र से काफ़ी लीड की भाजपा प्रत्याशी ने।
उसका बड़ा कारण ये रहा, उस वक्त लोगों ने कर्ज माफ़ी या स्थानीय मुद्दे थे, उस पर कांग्रेस को फ़ायदा दे दिया। लेकिन बाद में आम आदमी के मन में ये बात ज़रूर आ गई, कांग्रेस ने हमारे साथ धोखा किया है। केंद्र में नरेंद्र मोदी जैसे करिश्माई नेतृत्व से प्रभावित होकर एक हमारे सादुलशहर या गंगानगर की बात नहीं है, सारे राजस्थान के अंदर जिस भी प्रत्याशी को पार्टी ने टिकट दी उसको भारी मतों से जिताया और पच्चीस सीटें हम जीते। तो इसमें बड़ा कारण नरेंद्र मोदी का करिश्माई नेतृत्व था। यहाँ कुछ एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर भी हो सकता है विधानसभा चुनाव में, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं है भी उसके अंदर ये बढ़त मिली है। तो एक हमारे क्षेत्र में सारे ज़िलों में कहीं कोई संसदीय क्षेत्र का काम या विधानसभा का काम है, ऐसा नहीं है जहाँ बढ़त नहीं मिली हो।
नरेंद्र मोदी का करिश्मा विधानसभा चुनाव में क्यों नहीं चला? क्या विधानसभा चुनाव में आपकी भाजपा सरकार की विफलता थी जिसके चलते उन्हें मामूली सीटों पर ही सिमट कर रहना पड़ा?
विफलता तो नहीं थी, हमारी सरकार ने इतनी अच्छी योजनाएं राज्य सरकार ने वसुंधरा के नेतृत्व में यहाँ लागू की थी, जिनका इम्प्लीमेंटेशन होने में हो सकता है कहीं कमी रही हो। कुछ जो सरकार होती है लोकल स्थानीय स्तर पर ऐसे मुद्दे होते हैं, कार्यकर्ताओं में कई बार कोई छोटा मोटा असंतोष हो जाता है, ऐसी बात ज़रूर हो सकती है। बाकी आज इन एक साल बने हुई सरकार को हो गए, एक भी योजना हमारी थी उसमें सभी में सारा बजट इन्होंने बंद कर दिया है, नहीं एक भी योजना ऐसी नहीं ला पाई है जो आम जनता के हित में काम कर रही हो। तो मैं नहीं समझता कि हमारी सरकार में कोई कमियां थी, हमारी सरकार ने बहुत अच्छा काम किया था वसुंधरा नेतृत्व में, लेकिन छोटे मोटे को मुद्दे नाराज़गियाँ हो सकती है, उस कारण हम सफल नहीं हो पाए।
नहीं, आपको लगता नहीं कि आपके भाजपा सरकार ने कुछ ज़्यादा ही अच्छा काम कर दिया जिसके चलते लोगों ने उसको घर बिठा दिया?
नहीं, घर तो कांग्रेस ही को बहुत जो हवा में बात कर रही थी इतना बहुमत आ जाएगा, उन्होंने जोड़ तोड़ से सरकार बनाई, कुछ अंकों का फर्क रहा हमारा। उपचुनाव हुए तो हम बराबर में उनके जीते हैं, तो हम उससे कहीं कमज़ोर नहीं है, हमारा नेटवर्क उनसे मजबूत है। अब देख लो पंचायत राज को कांग्रेस तो ख़त्म करना चाहती है, हम इसमें मुकाबला करने के लिए इनसे तैयार है।
श्री गंगानगर जिले की बात करें तो आप अब जिलाध्यक्ष बने हो, तो आपकी क्या कार्य योजना है गंगानगर जिले के लिए?
मैं चाहूँगा पार्टी के जितने भी पुराने वर्कर जो संस्थापक मेंबर है उन्नीस सौ अस्सी से, जो आज कई किसी कारण से राजनीति में इतने सक्रिय नहीं है, मैं जहाँ भी जा रहा हूँ, कल अनूपगढ़ गया या गंगानगर मीटिंग थी, उन सभी संस्थापक मेंबरों से संपर्क करके उनका हम सम्मान भी कर रहे हैं। उनके अनुभवों को फ़ायदा लेते हुए नए लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा पार्टी से जोड़े, जो किसी कारण से हमारे कुछ साथी भ्रमित हुए या इधर उधर हुए, उनको भी मेरा प्रयास है कि जो है हमारे विचार के ही, लेकिन व्यक्तिगत नाराज़गियाँ होने से उन सभी को भी वापस जोड़ें और पार्टी को एक नए जोश के साथ सारे ज़िले के अंदर आने वाले चुनावों के अंदर उसको सक्रिय करें, ताकि पंचायत राज उसके बाद अगस्त में स्थानीय निकायों के चुनाव होंगे नगर पालिकाओं के, हम सभी जगह बोर्ड बनाएं, पंचायत समितियाँ बनाएं, जिला परिषद बनाएं।
आत्माराम जी, नगर पालिका के बोर्डों की बात आई तो हाल ही में नगर परिषद के चुनाव हुए हैं, तो उसमें आपकी पार्टी के 24 प्रत्याशियों को जनता ने जिताया, उसके बावजूद आपकी पार्टी बोर्ड बनाने में असफल हुई।
देखिए, उसमें तो हम चौबीस सीटें जीते, हमारे प्रत्याशी को उससे कहीं ज़्यादा वोट आए, तो और लोग हमारे साथ निर्दलीय दूसरों ने सहयोग ही किया। ठीक है, स्पष्ट बहुमत तो कांग्रेस है, वो जोड़ तोड़ से या धनबल से उसने सरकार यहाँ नगर पालिका नगर परिषद का बोर्ड बनाया है, लेकिन हमारे पार्षद हमारे ज़्यादा जीते।
नहीं, पार्षद आपके जीते लेकिन वो बिक क्यों गए? आप कह रहे हैं धनबल, तो इसका मतलब आपके पार्टी के पार्षद बिके?
नहीं, हमारे बिके क्या, हमारे तो चौबीस थे, हमें वोट इकतीस के लगभग आए। सात वोट ज़्यादा आए।
चौबीस उपाध्यक्ष की चुनाव के दौरान कितने वोट आए आपके पास? टोटल 24 थे आपके पास, 22 थे निर्दलीय और 19 थे कांग्रेसी, और उपाध्यक्ष के चुनाव के दौरान उनचास वोट उधर चले गए, तो आपके भाजपा वाले कहाँ गए?
ये आपकी बात सही है, दूसरे अध्यक्ष के चुनाव में तो हमारा समीकरण सही रहा, उपाध्यक्ष चुनाव में हमें वोट कम आए। वो उस दिन जब हमारा मेरा पहला प्रोग्राम तब भी ये बातें उठी थी, तो उनका हम सभी का जानकारी एकत्रित करके, क्यों मेरे ये कार्यभार ग्रहण करने से पहले का मामला है, मैं हमारे यहाँ के प्रभारी थे, उनसे दूसरों से बात करके और लोगों ने मेरे को कहा है, तो हम उसका पूरा मंथन करेंगे, कारण खोजेंगे हमारे कौन से साथी है तो गए या किस कारण से गए, धनबल से गए या और दूसरे कारण रहे, उनकी हम पूरी विस्तार से पड़ताल करेंगे।
नहीं, कारण तो आप बता रहे हो कि धनबल के चलते, धनबल के चलते बोर्ड बना, तो कारण तो साफ नजर आ रहा है, आप खुद ही बता रहे हो कि धनबल के चलते बोर्ड बना, तो अब भाजपा पार्षद की बात आती है तो ये धनबल क्यों नहीं आता उसमें?
नहीं, मैं गर्ग साहब ये कहना चाहता हूँ, धनबल तो मैं ये कह रहा हूँ भाई, वो दूसरे जो पार्षदों को हो सकता है उन्होंने किस कारण से सरकार बनाई, हमारे तो चौबीस
नहीं, आपकी पार्टी के पार्षदों क्यों नहीं हो सकता? भाई आपकी पार्टी के पार्षद कौन से दूध के धुले हुए हैं सारे के सारे, या आप मानते हैं कि वो दूध के धुले हुए हैं?
नहीं, वो सामाजिक प्राणी होते हैं सभी है।
नहीं तो वो तो दोनों पार्टियों के लिए और निर्दलियों के भी लागू होता है, सामाजिक प्रणाली तो सभी हैं।
नहीं, वो आपकी बात सही है, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ हमारे चौबीस पार्षद थे, हमें इकतीस वोट आए तो हमें तो सात वोट और आए, उपाध्यक्ष के चुनाव में ये गफलत हुई।
हाँ, वो कहाँ चले, वो पार्षद कहाँ चले गए फिर जो पहले इकतीस थे, चौबीस प्लस हुए सात और बाद में गायब हो गए।
दूसरे जो चौबीस के साथ प्लस जो साथी थे वो निर्दलीय या दूसरे थे, वो तो कोई बॉन्ड नहीं थे, लेकिन हमारे जो चौबीस पार्टी के थे उनमें जो वोट घटे हैं उसकी हम जांच करा रहे हैं। मैं प्रभारी से ही बात की है, पूर्व जिला अध्यक्ष जी हैं हमारे प्रभारी या जो जो उस चुनाव में इन्वॉल्व थे उन सभी से राय करके और उसके बारे में हम पूरा एक्शन लेंगे।
शहर की व्यवस्था के बारे में क्या कहेंगे आप? अभी हाल ही में जनता ने ये मान के चलो बहुमत आपको दिया है, भाजपा को दिया है, क्योंकि सबसे ज़्यादा सीटें भाजपा को मिली है, तो लोग आप पे उम्मीद कर रहे हैं कि भाजपा कुछ करेगी, लेकिन अब वर्तमान में शहर की दशा क्या मानते हो आप?
नहीं, शहर की व्यवस्था, सफाई व्यवस्था दूसरी सारी है, वो सारी व्यवस्था भंग हो चुकी है। शहर के अंदर कहीं निकलने के लिए कोई गली सही नहीं है। ये वास्तव में नरकीय जीवन लोग जी रहे हैं। हम आज विपक्ष में हैं तो हम सकारात्मक विपक्ष की भूमिका निभाएंगे और नगर परिषद जो बोर्ड है प्रशासन पर उन पर दबाव बना के हमारे सभी पार्षद चाहेंगे कि शहर का अच्छा विकास हो और ये सफाई व्यवस्था ये दुरुस्त हो।
शहर की दुर्दशा के लिए आप भाजपा को जिम्मेवार कितना मानते हैं?
हमने खूब प्रयास किया, लेकिन मैं ये कह सकता हूँ कि पिछले कार्यकाल के अंदर भी जो हमारे यहाँ के चेयरमैन थे वो उस पर कंट्रोल नहीं कर पाए। हमारे साथी थे, उन्होंने प्रयास भी किया, लेकिन हम विपक्ष में थे। रही बात भाजपा की, हमारी पूर्व मुख्यमंत्री जब यहाँ आई थी उन्होंने घोषणा भी की, बजट भी दिया, लेकिन उसका नीचे इम्प्लीमेंट जो है वो मैं समझता हूँ कि नगर परिषद बोर्ड की लाल फीताशाही या इनके भ्रष्टाचार की वजह से सही नहीं हो पाया। उसका नुकसान नरकीय जीवन जीने के लिए शहरवासी उसके अंदर मजबूर है। तो उसके अंदर एक विपक्ष में होते हुए हम भूमिका ज़रूर निभा रहे हैं, लेकिन हो सकता है भागीदार सभी हैं। तो हमारी पार्टी के जो लोग हैं उन्होंने प्रयास किया लेकिन वो सफल नहीं हो पाए, तो उसके अंदर जो सत्ता में होता है उसका भी कुछ न कुछ दोष होता है।
आत्माराम जी, कांग्रेस उन्नीस सीटें प्राप्त करने के बावजूद सत्ता में है और भाजपा चौबीस सीटें होने के बावजूद विरोध तक नहीं कर पा रही है।
नहीं, विरोध तो क्यों नहीं करेगी, विरोध जब इनके नगर परिषद
कहीं विरोध, कहीं विरोध नजर नहीं आ रहा। तड़ जी, हम आपको शहर के हालात की वीडियो दिखाते हैं, ये देखिए आप, ये शहर के हालात हैं हमारे इस शहर के, ये दुर्दशा है। ये देखिए शहर के मुख्य मार्गों पर गोवंश और कचरे के ढेर, ये आज के सीन है जो हमारे कैमरामैन ये गोवंश को रामलीला मैदान में पकड़ कर रखा गया है। इनके लिए ना तो चारे की व्यवस्था है, ना किसी शेड की व्यवस्था है। बरसात चल रही है दो दिनों से और ये बिलबिला रहे हैं भूख से और ठंडे से, ठंड से। ये कचरे के लगे हुए ढेर मुख्य मार्गों पर।
क्या 24 भाजपाइयों को जिताकर लोगों ने गुनाह कर दिया? ये देखिए आप, मुख्य मार्गों के ये हाल है। चंडीगढ़ का बच्चा बनना था गंगानगर, लेकिन गंगानगर को गंगानगर नहीं रहने दिया। ये टूटी हुई सड़कें, ये देखिए क्या हाल हो गया दो दिनों में सड़कों का। किसी भाजपाई ने एक बयान तक जारी नहीं किया। ये एल एन टी कंपनी जो सीवरेज डाल रही है, लोगों के घरों के आगे मौत के कुएं खोद के छोड़े हुए हैं, किसी ने भी इसका विरोध नहीं किया। एक तरफ देखें तो शहर की सरकार ने आपको बहुमत दिया है, भाजपा को। ये सड़कों पर लबालब पानी, मामूली बारिश से ये हाल है, अगर भारी बारिश आ गई तो शहर डूब जाएगा।
ये गर्ग साहब आपकी बात सही है, जो पिक्चर सामने आपने दिखाई है, पिक्चर के बगैर ही हम शहर में रोज़ आना जाना है। शहर की नरकीय स्थिति है, आवारा पशु, सड़कों में गड्ढे, आए दिन हादसे हो रहे हैं। हमारे साथी इन गड्ढों की वजह से बहुत से नौजवान एक्सीडेंट के काल कल्पित हो रहे हैं। इसमें मैं इतना कह सकता हूँ कि मुझे बने बने साढ़े दस दिन हुए हैं। मेरा यही प्रयास रहेगा कि पीछे की बात तो मैं नहीं कह सकता, अब आगे मैं ये कह सकता हूँ कि हमारे जो पार्षद है चौबीस, वो शहर के विकास के लिए कंधे से कंधा मिलाकर काम करेंगे। नगर परिषद बोर्ड में हम सकारात्मक विपक्ष की भूमिका निभाएंगे, विरोध के लिए विरोध नहीं करेंगे। लेकिन सबसे बड़ा काम होता है सत्ता, जो सत्तासीन है वो इसमें पहल करे। यहाँ के विधायक, यहाँ कांग्रेस की सरकार, कांग्रेस का बोर्ड है, हमसे जो भी हो सहयोग मांगेंगे, विपक्ष के रूप में हम उनका सहयोग सकारात्मक देंगे। लेकिन अगर इन स्थितियों में उन्होंने काबू नहीं पाया तो मैं, हमारे सारे पार्षद हैं, पार्टी के दूसरे शहर के वरिष्ठ लोग हैं, उनकी एक मीटिंग लेके अब अगर आंदोलन भी खड़ा करना पड़ा तो हम इसके लिए आंदोलन करने के लिए मैं रूपरेखा बनाऊंगा।
पार्षदों की बैठक कब बुला रहे हो आप?
बहुत जल्द, थोड़ा मौसम खुल जाए और इक्कीस की जो आप कह रहे हो उससे पहले पहले मैं बैठक बुलाऊंगा, सभी से राय करके बैठक करूँगा।
आत्माराम जी, अब आपको पार्टी का जिला अध्यक्ष बनाया गया है, तो अनेक गुटों में बटी भाजपा को एक कैसे करेंगे?
देखिए, मैं अभी बात कर रहा था, जो संस्थापक मेंबर अस्सी बने उस वक्त ये हालात थी, कोई टिकट मांग लेने वाला नहीं था। पार्टी जीरो से शुरू होकर आज इस हालात तक पहुंची है। स्वाभाविक है, परिवार बड़ा होता है, महत्वाकांक्षाएं हो जाती है। तो गुटों में बंटने का कारण मैं ये नहीं मानता। उस दिन हमारा प्रोग्राम था, सभी लोग आए। अब अलग अलग महत्वाकांक्षा इतनी ज़्यादा है, टिकट सीमित है, साइकिल को प्रधान की ले लो या जिला परिषद की ले लो, उसके अंदर सभी लोगों को मेरा यही प्रयास है साथ जोड़कर पहले पार्टी को विजयश्री दिलाएं।
बाद में हाईकमान हमारा जो फैसला करे उस हिसाब से आगे बोर्ड जो बने तो उनको सभी लोगों को जोड़ेंगे। पार्टी के अंदर काम करने के लिए बहुत से और भी माध्यम है, कोई प्रधान नहीं बन सकता है तो, लेकिन पार्टी के अंदर काम करे तो पार्टी में बड़े पद हैं। तो मैं चाहूँगा कि जो कार्यकर्ता अच्छे हैं, जिनको कहीं वहाँ उसका काम नहीं हो सकता, या वो प्रधान या जिला परिषद के दावेदार हैं, किसी कारण से चुनाव नहीं लड़ सकते या पार्टी ने उनको संगठन में काम देना है, तो सभी जगह हम उनका काम लेंगे। लेकिन प्रयास ये रहेगा कि सभी लोगों को पार्टी के साथ जोड़ेंगे। पार्टी एक दिन सभी को मौका ज़रूर देती है।
नहीं, प्रयास तो हर जिला अध्यक्ष करता है, लेकिन जुड़ नहीं पाता कोई।
नहीं, सीधा सा मेरा फार्मूला रहेगा, जो आदमी पार्टी के साथ काम करेगा उसमें पार्टी उसको स्थान देगी, जो पार्टी से खिलाफत करेगा तो फिर वो बाहर का रास्ता देखे और पार्टी से बाहर जाए। पार्टी के अंदर रह के दोनों बातें नहीं चलेगी। पार्टी के अंदर काम करे, टिकट देना है कि हमारा उसका प्रॉपर चैनल होगा, एक सिस्टम उस हिसाब से। टिकट मांगने वाले एक एक जोन में दस दस आदमी होंगे, यही हालात इस शहरों के अंदर होगी। टिकट तो संभव एक को ही देना है, हो सकता है उससे योग्य आदमी को नहीं दे पाएँ, लेकिन उसका सदुपयोग हम दूसरे मंचों पर करेंगे, पार्टी के और कामों में करेंगे। अगर वो दोनों जगह संतुष्ट नहीं रहेगा, वो खिलाफत करता है, तो फिर पार्टी उस पर कार्रवाई करेगी।
अभी तक तो पार्टी ने किसी पर कार्रवाई नहीं की। अभी विधानसभा चुनाव में अनेक नेताओं ने खिलाफत की थी पार्टी की।
ये आप जो बात कह रहे हो, ये बड़ी पार्टियां उसमें अंदर बड़ा परिवार होता है, हो सकता है कहीं ऐसी बात हो, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ, मैं प्रयास करूँगा कि और अच्छा बेहतर कर सकूँ और पार्टी को एकजुट रहते हुए अच्छा काम कराऊँ।
आप ये मानते हो कि पार्टी की खिलाफत करने वाले को आप बाहर का रास्ता दिखाओगे?
मैं अभी यही कह रहा हूँ, मैं ऐसी नौबत नहीं आने दूंगा। मैं चाहूँगा कि सभी को जोड़ के पार्टी के साथ जोड़ूं और ज़्यादा से ज़्यादा पार्टी का विस्तार हो।
आप कुछ कहना चाहोगे अब?
मैं फाइटर के सभी दर्शकों को, सभी पाठकों को बहुत बहुत नए वर्ष की शुभकामनाएं देता हूं। आपसे उम्मीद यही करता हूं, मैं, हम आज विपक्ष में हैं, हम एक सकारात्मक विपक्ष की भूमिका निभाएं। आत्माराम तड़ भी एक साधारण इंसान है, पार्टी ने मुझे इतना बड़ा दायित्व दिया है, आप सबके सहयोग से मैं उस कार्य को पूरा करने का प्रयास करूंगा। और जब भी कहीं आपको किसी तरह की कोई परेशानी आए या आपको ऐसा लगे, आप जो भी सुझाव देंगे, हम आपके सुझावों पर अमल करते हुए इस हमारे शहर की, इस ज़िले की बेहतरी के लिए कार्य करेंगे। हम चाहेंगे कि अच्छा काम करें ताकि आने वाले 2023 में हमारी यहाँ सरकार बने, हमारे से ज़्यादा से ज़्यादा एमएलए जीते। ये मेरी शुभकामना सभी पाठकों को, सभी दर्शकों को है।
धन्यवाद तड़ जी। अभी हम बातचीत कर रहे थे श्री गंगानगर से भाजपा के जिला अध्यक्ष आत्माराम तड़ से। आगामी किसी शख्सियत से मुलाकात के लिए फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्ते।
ताज़ा तरीन खबरों के लिए Fighter News को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नई न्यूज़ अपडेट होते ही आपके फ़ोन की घंटी बज जाए।
Once again.